हेलो फ्रेंड्स, चाइना को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बताना चाहेंगे कि बहुत सारे भारतीय स्टूडेंट्स जो कि चाइना में ट्रैवल करना चाहते थे, चाइना में स्टडी करने के लिए जाना चाहते थे, उनको पिछले 2 सालों से चाइनीज़ गवर्नमेंट अपने यहाँ पर आने की अनुमति नहीं दे रही थी। अब फाइनली यहाँ पर चाइनीज़ गवर्नमेंट भी भारतीय स्टूडेंट्स के लिए अपने इंटरनेशनल बॉर्डर को ओपन करने जा रही है। इसके बाद सभी भारतीय स्टूडेंट्स जो कि चाइना में स्टडी करने के लिए जाना चाहते हैं, वो सभी लोग अब धीरे-धीरे ट्रैवल करना शुरू कर सकते हैं। आपके साथ ही न्यूज़ 18 की खबर शेयर करना चाहेंगे, जहां पर आप देख सकते हैं इसके बारे में पूरी जानकारी दी गई है। इसके साथ साथ और भी कई बड़े मीडिया चैनल्स की तरफ से इसके बारे में जानकारी दी जा रही है। इसमें कुल मिलाकर भारतीय स्टूडेंट्स जो भी जो भी चाइना में जाना चाहते हैं उनके लिए ट्रैवल बहुत ही मुश्किल रहने वाला है, क्योंकि चाइनीज़ गवर्नमेंट के अनुसार सभी भारतीय स्टूडेंट जो भी चाइना में एंट्री करेंगे उनको वहां पर 21 दिन Quarantine में रहना पड़ेगा और रोज़ाना बेसिस पर कम से कम 10 दिनों तक उनका कोरोना वायरस का जांच किया जाएगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर कुल मिलाकर जो है भारत सरकार ने लगातार जो चाइनीज़ गवर्नमेंट के ऊपर दबाव बना रही थी उसका असर देखने को मिल गया है और चाइनीज़ गवर्नमेंट अब भारतीयों के लिए अपनी फ़्लाइटों को ओपन करने जा रही है। सो यहाँ पर चाइनीज़ गवर्नमेंट ने ये बोला है कि सभी भारतीय स्टूडेंट्स एक साथ नहीं आ सकते हैं, इसके लिए भारत की एम्बेसी जो कि चाइना में है वो एक लिस्ट तैयार करके देगी और धीरे-धीरे ये सभी स्टूडेंट्स जो हैं चाइना में जाएंगे।